नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, इंडियन पोस्ट जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवक भर्ती 2023 का रिजल्ट कैसे देखें उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं और इसी के साथ रिजल्ट को लेके दो चार खास बातें हैं वो भी आपको बताऊंगा। अगर आपको भी जीडीएस का रिजल्ट देखना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि भारतीय डाक विभाग के द्वारा ऑल इंडिया में तकरीबन चालीस हजार से अधिक पोस्टों के लिए आवेदन मांगे थे कुछ दिन पहले। अब इस भर्ती का रिजल्ट है वो आ चुका है। अब रिजल्ट देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको इंडियन पोस्ट ऑफिस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आपको विजिट करना है, जिसका जो यूआरएल है आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं, Indian post dot G O V dot in. जैसे आप इस वेबसाइट पे आओगे तो होम पेज पे आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको एक लिंक है वो देखने को मिल जाएगा, रिक्रूटमेंट्स। आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो इस तरह से एक नया पेज फिर से ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में आपको लिंक है वो दिखाई देगा, ऑनलाइन जीडीएस रिक्रूटमेंट। इस वाले लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो फिर से एक नया पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब इस नए पेज पे आने के बाद देखिए लेफ्ट साइड में आपको काफी सारे ऑप्शन है वो दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिलेगा शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स, आपको इस लिंक पे है वो क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों, यहां तक पहुंचने के लिए आपको चार पांच बार है वो क्लिक करना पड़ा। मैं आपको यहाँ पे एक सीधा तरीका बताता हूं, डायरेक्ट आप रिजल्ट है वो देख सकते हैं। इसके लिए आपको हमारी वेबसाइट पे विजिट करना पड़ेगा। हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot Rajguruji dot com. जैसे आप हमारी इस वेबसाइट पे आओगे, होम पेज पे आने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पे नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए लेटेस्ट जॉब का एक सेक्शन आपको दिखाई देगा और यहीं आपको देखिए डायरेक्ट लिंक है वो मिल जाएगा। इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप इस पेज पे वो आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जैसे आप इस पे क्लिक करते हो ना तो ऑल इंडिया में जितने भी स्टेट हैं उन स्टेट का लिंक आपको दिखाई देगा। अब आपने जिस भी स्टेट के लिए आवेदन किया है उसी स्टेट पे आपको क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे राजस्थान पे क्लिक कर रहा हूं, जैसे आप अपने स्टेट पे क्लिक करोगे तो इस तरह से देखिए एक पीडीएफ फाइल है वो ओपन हो जाएगी और इस पीडीएफ फाइल के अंदर आप अपना रिजल्ट है आसानी से देख सकते हो। जो भी आपको यहाँ पे हेड ऑफिस है जिसके लिए आपने आवेदन किया है, जिस भी डिवीजन के लिए, यहाँ पे देखिए डिवीजन का नाम सबसे पहले आपको यहाँ पे वो दिखाई देगा। डिवीजन से मतलब है अलग अलग डिस्ट्रिक्ट का नाम। तो सबसे पहले तो आप अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे सर्च है वो कर लीजिएगा और जहां पर आपका डिस्ट्रिक्ट है और फिर यहाँ पे जो भी पोस्ट ऑफिस लगता है या जिसके लिए आपने आवेदन किया है वहां पे आप अपना नाम आसानी से वो सर्च कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरिट की बात करें, यहाँ पे मैं आपको इस रिजल्ट को लेके दो चार खास बातें बता देता हूँ। रिजल्ट तो आप इस तरह से देख सकते हो। यहाँ पे देखिए काफी सारे ऊपर कॉलम है वो बनाए गए और यहाँ पे देखिए मेरिट लिस्ट या यूं मानिए कि टोटल मार्क्स है उसकी जानकारी यहाँ पे दे रखी है कि कितने नंबर का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ।
और दोस्तों सिलेक्शन तो काफी हाई हुआ, आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे केस के अंदर मैं यहाँ पे राजस्थान की जो सीट है वो मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर रखी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए 92% है, 100% है, काफी हाई परसेंटेज यहाँ पे गई। अब यहाँ पे देखिए इस भर्ती का ये जो रिजल्ट आया है ज्यादातर उन लोगों को या फिर उन साथियों को फायदा हुआ है जो कोरोना काल के अंदर इन्होंने फ्री के जो मार्क्स हैं वो प्राप्त किए हैं, उनका यहाँ पे सिलेक्शन हुआ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे तो डिपार्टमेंट क्या किया है और कैसे किया है वो तो एक अलग बात है, लेकिन काफी सारे जो ऐसे हमारे साथी हैं जो काफी मेहनत से है अच्छे नंबर प्राप्त किए थे, तकरीबन 80% ऊपर से या फिर 90% या फिर इससे ऊपर किए हैं, उनका नंबर यहाँ पे नहीं आया। ये एक थोड़ी सी सोचने की बात है। चलिए कोई बात नहीं, जो डिपार्टमेंट का फैसला है वो हमें मंजूर है। अब यहाँ पे देखिए जिन साथियों का यहाँ पे नाम आ चुका है या रिजल्ट के अंदर या इस मेरिट लिस्ट के अंदर नंबर आ चुका है, सबसे पहले तो उन सभी को हमारे यूट्यूब चैनल की तरफ से बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखिए दोस्तों इस मेरिट लिस्ट में यदि आपका नाम आ जाता है, आपका सिलेक्शन हो चुका है, तो अब आगे आपको क्या करना है, आगे की क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों आगे के लिए आपको अपने जो डॉक्यूमेंट हैं वो आपको वेरीफाई करवाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे देखिए अलग अलग स्टेट की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट वो अलग अलग हो सकती है। मैं यहाँ पे राजस्थान की बात कर रहा हूँ, तो देखिए राजस्थान के लिए यहाँ पे अभी तक जो लास्ट डेट इन्होंने निर्धारित की है वो 21 मार्च 2023 है, यानी 21 मार्च 2023 तक है आपको अपना जो डॉक्यूमेंट है वो वेरिफिकेशन करवाना है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपके जितने भी डॉक्यूमेंट हैं वो ओरिजिनल आपको साथ में लेके जाना है। इसके साथ सभी डॉक्यूमेंट की दो दो फोटोकॉपी और उस पर आपके सेल्फ अटेस्टेड यानी खुद के हस्ताक्षर करके आपको यहाँ पे लेके जाने हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं। दोस्तों एक तो आपके जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के जितने भी डॉक्यूमेंट है वो आपको साथ में लेके जाने हैं। इसके अलावा आपका यहाँ पे जो मूल निवास प्रमाण पत्र है वो आपको लेके जाना है, जाति प्रमाण पत्र वो आपको यहाँ पे लेके जाना है, आपका जो आइडेंटिफिकेशन कोई भी एक कार्ड है जैसे आधार कार्ड है वो आपको यहाँ पे लेके जाना है, या और अन्य जो भी है वो डॉक्यूमेंट आपको साथ में है वो लेके जाने हैं, और ज्यादा कोई एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे ये उनकी तरफ से एक शपथ पत्र है वो भी आपसे भरवाया जाएगा, लेकिन वो वहां पे आपको प्रोवाइड है वो करवा दिए जाएंगे। इसके लिए एक्स्ट्रा जो भी डॉक्यूमेंट होंगे वो वहां पे प्रोवाइड करवाए जाएंगे यदि डिपार्टमेंट अगर वो चाहता है। अब ये डॉक्यूमेंट आपको कहां पे लेके जाना है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपकी जो डिवीजन जो हेड ऑफिस है, जैसे मान लीजिए आपने जिस जिले के लिए आवेदन किया है तो उसका जो डिवीजन है उस हेड ऑफिस में ये डॉक्यूमेंट है आपको लेकर है वो जाने हैं। और डॉक्यूमेंट ले जाने के बाद यहाँ पे देखिए जो ऑफिस वाले हैं या जो विभाग है आपके आराम से है वो डॉक्यूमेंट चेक कर लेगा। यदि इसमें किसी प्रकार की कोई कमी नहीं पाई जाती है तो आप फाइनली रूप से यहाँ पे सिलेक्टेड किया जाएगा और बाद में आपको ज्वाइनिंग लेटर वो दे दिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से तो अपन इंडियन पोस्ट जीडीएस का रिजल्ट दे सकते हैं और इसी के साथ मैंने दो चार खास बातें आपको बताई। बताना आज की वीडियो जानकारी आपको कैसी लगी। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों में भी है वो शेयर करना। अगर आप इसी प्रकार की अपडेट की जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन उसे जरूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर आपको शिक्षा जगत से जुड़ी जानकारियां हैं वो समय समय पे वो मिलती रहेंगी। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।